गुड इवनिंग फ्रेंड्स, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल GS CAPSULE में। आई होप आप सभी लोग अच्छे होंगे और आपकी तैयारी अच्छी चल रही होगी। फ्रेंड्स, आप सभी को पता है हम अपने इस चैनल के माध्यम से UPPSC, UPSSSC और ssc से संबंधित सभी एग्जाम्स के अपडेट्स आपको समय से देते रहते हैं। तो अगर आप चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। फ्रेंड्स, जैसा कि आपने थंबनेल में देख ही लिया होगा, एक काफ़ी इंपॉर्टेंट नोटिस उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग द्वारा जारी किया गया है। इसका काफ़ी टाइम से सभी वेट कर रहे थे। तो आयोग ने सही समय पर पूरे वर्ष में आयोजित की जाने वाली परीक्षाओं का कैलेंडर जारी कर दिया है। तो देखते हैं किस किस दिन कौन कौन सा एग्जाम आयोग ने रखा है। देखिए, एक तो 28 जनवरी और आपकी 4 फरवरी, ये दो डेट आयोग ने आरक्षित रखी है। किसी और एग्जाम के लिए अगर आयोग को लगता है मौका मिलेगा तो यहाँ पर शायद वो हो जाएंगे। इसके अलावा सबसे इंपॉर्टेंट एक तो एग्जाम है हमारा ये समीक्षा अधिकारी और सहायक समीक्षा अधिकारी का प्रारंभिक परीक्षा, ये आपकी 11 फरवरी 2024 को अब आप 100% मानिए ऐसी तारीख को कराई जाएगी। बाद में फिर 3 डेट आयोग ने आरक्षित रखी है। इसके बाद बात होती है हमारी दूसरी इंपॉर्टेंट परीक्षा, वो है UPPCS यानी अपर सबऑर्डिनेट परीक्षा जो आपकी होती है प्री 2024। 17 मार्च जो डेट बताई गई थी, पहले 24 मार्च थी लेकिन बाद में इसको होली के छुट्टियों की वजह से प्रीपोन किया गया, तो अब इसको 17 मार्च को आयोग आयोजित कराने की अभी पूरी प्लानिंग है और कैलेंडर में आ गया तो आपकी मान के चलिए 99% इसी तारीख को ये हो जाएगा। इसके बाद बात करें स्टाफ नर्स यूनानी आयुर्वेदिक पुरुष महिला प्रारंभिक परीक्षा, स्टाफ नर्स की जो परीक्षा है आयुर्वेदिक की वो 22 मार्च को कराने की बात है। सहायक नगर नियोजक परीक्षा जो असिस्टेंट टाउन प्लानर की एक छोटा नोटिफिकेशन बीच में आया था, उसका प्री परीक्षा 7 अप्रैल को आयोग कराएगा। अपर निजी सचिव परीक्षा शॉर्ट हैंड टाइपिंग, जिसका अभी एग्जाम हुआ है पिछले वीक आपने देखा होगा संडे को, जिसमें मात्र 50% अटेंडेंस रही है, उसी की बात हो रही है। 9 अप्रैल से आपकी इसकी शॉर्ट हैंड टाइपिंग की जो स्किल टेस्ट होता है वो शुरू हो जाएगा। स्टाफ नर्स का जो एलोपैथी वाला था विज्ञापन वो 24 अप्रैल को आपका है, बाद में आयोग ने सारी डेट्स आरक्षित रखी हैं। स्टाफ नर्स यूनानी वाले का देखिए मेंस एग्जाम मुख्य परीक्षा 9 जून को आयोग कराएगा। फिर जो टाउन प्लानर है उसकी मुख्य परीक्षा 19 जून को आयोग कराएगा। पीसीएस का जो मेंस एग्जाम है ये थोड़ा सा हमारे लिए इंपॉर्टेंट है। पीसीएस का मेंस एग्जाम आप देखेंगे 7/7/2024 यानी 7 जुलाई से जो है मुख्य परीक्षा आयोग कराएगा इसकी शुरू, और आप मान के चलिएगा 7 जुलाई को मुख्य परीक्षा हो गई तो इसी साल विद इन अ ईयर आयोग इसका रिजल्ट घोषित भी कर देगा। ठीक है, ऐसा बहुत कम देखने के लिए मिलता है, लेकिन इसी साल के अंदर अंदर आप मान के चलिए शायद आपका फाइनल परिणाम भी आयोग घोषित कर दे, क्योंकि टाइम आयोग पर काफी रहेगा। इसके बाद बात करें समीक्षा अधिकारी की मुख्य परीक्षा आपकी 28 जुलाई से प्रस्तावित है। ये आप लोगों के लिए अच्छा है, दोनों एग्जाम की तैयारी आप थोड़ा-थोड़ा साथ-साथ कर सकते हैं। फिर उत्तर प्रदेश प्राविधिक शिक्षा अध्यापन सेवा परीक्षक अवशेष विषय 18 अगस्त को, प्राविधिक शिक्षा प्रशिक्षण सेवा परीक्षा ये आपकी 25 अगस्त को। फिर चिकित्सा अधिकारी यूनानी की स्क्रीनिंग परीक्षा।
पंद्रह नौ यानी पंद्रह सितंबर को। चिकित्सा अधिकारी होम्योपैथिक इसकी स्क्रीनिंग परीक्षा ये आपकी बीस अक्टूबर को। वैज्ञानिक अधिकारी यानी साइंटिफिक ऑफिसर जो होते हैं उसकी परीक्षा आपकी दस नवंबर को आयोग ने लगाई है। इसके अलावा दो डेट्स आयोग ने और आरक्षित रखी है। यहाँ पर आप देखिए कुछ नीचे छोटे छोटे नोटिस भी हैं। कुछ पदों यथा सम्मिलित राज्य कृषि सेवा परीक्षा और सम्मिलित राज्य अभियंत्रण सेवा परीक्षा आदि की परीक्षा योजना पाठ्यक्रम के संदर्भ में शासन के अनुमोदनोपरांत उपरोक्त परीक्षाएं यथासंभव उक्त आरक्षित तिथियों में समायोजित की जाएंगी। जो मैंने आपको बताया, आयोग जब चाहता है तो इन रिजर्व डे में आयोग एग्जाम कराता है। तो आपकी जो कृषि सेवा परीक्षा है और कंबाइंड स्टेट इंजीनियरिंग सर्विसेज का जो एग्जाम होता है सम्मिलित राज्य अभियंत्रण सेवा, उसका अभी तक तो इसमें कोई जिक्र नहीं है, लेकिन किसी ना किसी रिजर्व डे में ये आप आयोजित करा लेगा आयोग, जो भी शासन के अनुमोदनोपरांत होगा। इसके अलावा ऊपर आप देख सकते हैं एलटी ग्रेड वगैरह जैसे ये है, राजकीय इंटर कॉलेज सहायक अध्यापक प्रशिक्षित स्नातक श्रेणी एलटी ग्रेड, खंड शिक्षा अधिकारी बीईओ, ब्लॉक एजुकेशन ऑफिसर आदि शासन स्तर से समकक्षता के निर्धारण के पश्चात उपरोक्त परीक्षाएं यथासंभव आरक्षित तिथियों में समायोजित की जाएंगी। ठीक है, तो दो, एक बीईओ का और आपका जो एलटी ग्रेड का एग्जाम है वो भी आपका इन्हीं किसी ना किसी डेट्स में शेड्यूल किया जाएगा। तो ये काफी एक इंपॉर्टेंट नोटिस है। ऐसे ही रेगुलर अपडेट्स के लिए आप हमसे जुड़ सकते हैं और चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। पीसीएस का और समीक्षा अधिकारी की तैयारी करने वाले अपनी तैयारी को तेज कर दें। परीक्षा में या तिथियों में परिवर्तन अब मुझे संभव नजर नहीं आता। 99% बल्कि आप 100% मानिए, इन्हीं तारीख को आपका एग्जाम हो जाएगा। कोई डाउट है तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट कर कर पूछ सकते हैं। Thank you so much.